नमस्कार आप देख रहे हैं हर्यार्णा नियूज अच्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ छवी आईए रोख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और दाक विभाग की और से विभिन योजनाओं की ब्याज दरू में बडूतरी की गई है विभाग की और से लोगों से इन योजनाओं का लाब उठाने की अपील की जा रही है दाक विभाग से 16 अधिक्षक आडी पाठक नाहन में पत्रकारों से बाचित कर रहे थे आडी पाठक ने जानकारी देते हुए बताया कि डाग विभाग की और से चलाई जा रही योजनाओ पर ब्याज दरों में परोत्री की गई है इसमें किसान विकास पत्र सुकन्या सम्रदी योजना पीपी एफ योजना शामिल है उन्होंने बताया कि किसान विकास पत्र योजना के तहट 7.5 प्रतीशत सुकन्या सम्रदी योजना में 8 प्रतीशत और पीपी एफ में 7.1 प्रतीशत ब्याज दिया जा रहा है इसके अलावा दाख विभाग की और से बचट खाते पर भी 4 प्रतिशत ब्याज दिया जा रहा है जो की बैंकों के मुकाबले अधिक है उन्होंने लोगों से इन योजनाओं का लाब उठाने की अफील की है आडी पाठक ने बताया कि केंद्र सरकार की और से वाशिक बजट के दौरान महिलाओं के सम्मान में बचट योजना शुरू करने की बात कही गई है जिसे रेखते हुए दाख विभाग ने दो वर्षों के लिए महिला सम्मान बचट पद्र योजना शुरू की है इसमें 7.5 प्रतीशत ब्याज दिया जा रहा है सीनियर सिटिजन स्विंग स्केम की लिमिट को भी 15 लाग से बढ़ा कर 30 लाग कर दिया क्या है जिसका वरिष्ट नागरे खिलाब उठा सकते हैं उन्होंने बताया कि ये सभी योजनाएं देश के 1,69,000 डाग घरों में उपलब हैं इन योजनाओं की जानकारी ग्रहक डाक विभाग की वैपसाइट से भी प्राप्त कर सकता है नाहन से हमारे समबाद दाता जितेन रठाकुर के दिपूर डाग विभाग की विभिन बचती योजनाओं में ब्याद दरोंक में बढ़ोतरी की गई है इसमें विशेशतर जो हमारी FD योजनाओं हैं से किसान विकास पत्तर, NSC, सुकन्य समरिती योजनाओं, PPF एवं टाइम डिपॉजिट है इन योजनाओं की विश्तरित जानकारी डेपार्टमेंट की वैबसाइट पोस्ट इंफो पे उपलब्ध है इस एप को हम प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं सभी डाग विभाग की जितनी योजनाओं हैं इन में जो वियाजदरें हैं, जो बढ़ोतरी की गई है उन में विशेश तोर पे मैं बताना चाहूंगा कि जो हमारी Senior Citizen Saving Scheme है इसकी पहले लिमिट 15 लाग होती थी इंडिविजियल अकाउंट्स के लिए अब ये बढ़ा कर 30 लाग कर दी गई है ये योजना छे वर्षों के लिए है और अगर जमा करता चाहें तो इस योजना को आगे भरदर बढ़ा सकते हैं इसमें सुकन्या समरीदी योजना जो भारत सरकार द्वारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अभियान के अंतरगत है उसमें 10 वर्ष से कम आईयो की बच्चीयों को इसमें उसके लिए इलजीबिटी रखी गई है उन सबी बच्चीयों का हाता खुलवाया जा सकता है बच्ची को आतब निर्वार करने के लिए ये योजना अत्यंतलाब करी है और इसका जो है वो अब जो है इसमें निकासी की सुवजाबी बना दी गई यहां पे मैं ये भी बताना चाहूंगा कि बारत सरकार द्वारा डाक विभा के अंतरगत महिला सम्मान योजना को प्रोशिस उनको सुद्रिड करने के लिए योजना दी गई है ये सबी केवल डाक घरों में ही उपलब्द है और इस योजना के अंतरगत साड़े साथ परसेंट का ब्याज दिया गया है और ये जो है अगर इसको नियुन्तम एक हजार से लेके दो लाग तक जमा किया जा सकता है इस योजना के अंतरगत साड़े साथ परसेंट ब्याज भी निर्दारीत है और इसको कोटरली अक्यूमुलेट किया जाता है यानि एक कोटर के बाद जो ब्याज होता है वो प्रिंसिपल अमाउंट में एड़ करके फिर ब्याज गेंता है किसी जमा करता के बारे में कोई भी शिकायत या कोई फाइनेशल ही रियूर्टीज होती है तो उसको हम प्रॉपरली अड्रेस करते है हमारी योजनाओं में ऐसा नहीं है कि इसमें कोई एक हमारे पास आवर्ती योजना है जिसमें आगर वो पचास रुपए की राशी तक उसमें इंशुरेंस कवर किया जाता है जो पांच वर्ष की योजना है इसके लावा अन्य योजनाओं में हमारे कोई इंशुरेंस का प्रापदान नहीं है क्योंकि यह भारत सारकार का मंत्रा ले यहां इंशुरेंस की कोई जरूरत नहीं है अकाउंटेबिल्टी सुनिश्चित है यहां लोगों का पैसा पूरी तरह सुरक्षित है यहां कोई ऐसा लॉस की बात नहीं है हमारे फेस्बुक पेज को लाइक फॉलो और शेयर करे साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करे सब्सक्राइब करे और ताजा ख़बरों के लिए बैल आइकॉन को दबाना न भूले